तो आज मैं आपके साथ फिर से शेयर करने जा रही हूँ कुछ अपने बनाए हुए डिज़ाइंस जो मैंने रिसेंटली बनाए हुए हैं और मैं आपको हो सकेगा तो मैं पहन के भी दिखा दूँगी। एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए, अगर कोई भी डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब का बटन इधर है, लाइक का बटन इधर है, तो प्लीज़ और शेयर का बटन बीच में है तो तीनों को कर दीजिएगा। तो जिससे कि क्या होगा ना कि मेरी भी हेल्प हो जाएगी और आप लोगों को मतलब मैं बहुत बड़ा thank you बोलने वाली हूँ कि मतलब आप लोगों ने मेरी हेल्प की, इसके लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। एंड अगर आप मेरे वीडियो को रेगुलर वॉच करते हैं तो आपको पता होगा कि मैं कितने सारे डिजाइनिंग से वीडियो लाती रहती हूँ, रेमेडीज़ लाती रहती हूँ, skin care, hair care and nails care and शरीर के मतलब बॉडी के लिए भी मतलब बहुत सारी चीज़ें मैं लाती हूँ, हेल्थ के लिए बहुत सारी चीज़ें लाने वाली हूँ, बहुत सारे रिसेंट वीडियो आपको देने वाली हूँ। तो फ़िलहाल तो मैं जो वीडियो लेके आई हूँ वो है हमारा डिज़ाइनिंग से रिलेटेड वीडियो, तो उसको आप ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। एंड चलिए देख लेते हैं इसमें मैंने क्या क्या डिज़ाइन किए हुए हैं। मेरा डिज़ाइन सूट में है, शॉर्ट सूट है ये जो हाई लो वाला होता है, तो कर्व वाला सूट है। तो ये मैंने अपनी क्लाइंट के रिक्वायर्ड के हिसाब से बनाया था। इसमें उनको एक लहंगे के लिए शॉर्ट कुर्ता चाहिए था। पहले उन, उनका था एक अलग प्लान था कि उनको एक स्ट्रेट कुर्ता चाहिए शॉर्ट उसके लिए, कि वो एक नॉर्मल जो स्ट्रेट कुर्ता होता है पौन बाइन का बना दीजिए, जो यहाँ पे ये होते हैं स्लीव्स या फिर इतनी स्लीव्स का आप बना दीजिए, थ्री फोर स्लीव्स का बना दीजिए, देन मैं उसमें वेयर कर लूँगी। देन सडनली मुझे एक आइडिया आया कि मतलब उस पर लॉन्ग अगर हम अपना सूट पहनेंगे तो हमारी जो उसकी एम्ब्रॉयडरी है लहंगे की वो छुप जाएगी और वो हाईलाइट नहीं होगी, वो दिखाई नहीं देगी। तो हमने कुछ ऐसा आइडिया किया कि हम ये कुर्ता भी बन जाए और हमारा कुछ अलग पैटर्न भी हो जाए और हमारा जो लहंगा है उसकी जो कढ़ाई है, एम्ब्रॉयडरी है, वो शो होती रहे। तो इसको ध्यान रखती हूँ मैंने उसको डिज़ाइन किया हुआ, वो मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने कुछ इस तरीके से रेड कलर का चंदेरी सिल्क बोलते हैं इसको, वो फैब्रिक लिया है। आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं, बहुत ही नीट एंड क्लीन है। और ये हंड्रेड रुपये नहीं, हंड्रेड फिफ्टी रुपये मीटर आई थिंक मिलता है, जहाँ तक कि मुझे याद है। तो इस तरीके से मैंने इसका थोड़ा फैला हुआ इस तरीके से बोट नेक बनाया है, क्लोज नेक है, लगभग इतना ही नेक है इसका, तो इससे बनाया है। इसकी ब्रेथ मैंने फोर इंच ली है एंड इसकी डेप्थ मैंने लिया है थ्री इंच। तो इस तरीके से ये मैंने इसको बनाया हुआ है। देन इसकी जो स्लीव्स मैंने यहाँ पे जो टेन इंच की बनाई हुई है, क्योंकि इसमें एक प्रॉब्लम हो गई थी, क्लाइंट ने कपड़ा उसको डेढ़ मीटर ही दिया था। पहले उनका आइडिया था कि वो स्लीवलेस पहनेंगे, देन उनके बाद उनको आइडिया आया कि उनको स्लीवलेस नहीं चाहिए, तो मैंने कुछ तरीके से इसको निकाली स्लीव्स, जैसे कि मैंने छोटी ही स्लीव्स बनाई हुई हैं। तो इस तरीके से ये था इसका ये पूरा जो सूट है इसका लुक ये है। इसके बाद मैंने इस पर ये गोल्डन कलर की ये कुछ इस तरीके से पट्टी डाल दी है। और नीचे तक मैंने इसको डाला हुआ गोल्डन कलर की लेस आप ले लीजिए, ये मोस्टली दस रुपये मीटर मिल जाता है, दस या पंद्रह रुपये मीटर मार्केट में अवेलेबल है। तो इस तरीके से मैंने इसको इसमें इससे मैच करती हूँ, इसमें गोल्डन कलर का जरी वर्क है तो उसको मैच करते हुए मैंने डाल दिया है। कैमरे में आ, पता नहीं क्यों आ रहा है ऐसा कलर, बट बहुत ही सुंदर कलर है इस रेड कलर का। देन इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कुछ इस तरीके से इसका हाई लो पैटर्न है। आप देख रहे हैं इसका हाई लो, मैं इसको अच्छे से विजुअल करूँगी आपको। हाई हाई लो पैटर्न हो गया। साइड्स इसमें कोई भी स्लिट नहीं दिए गए हैं। ये कवर है क्योंकि इसको हमें लहंगे पे पहनना है, ये बिल्कुल बंद है। तो ये तिकोना आ जाता है साइड, दोनों साइड्स। पीछे भी सेम ही नेक है। देन इसके बाद मैंने इसे फैब्रिक टेजल्स लगाए हुए हैं, यहाँ पे एक मोती दिया हो। देन इसके बाद मैंने इसको ट्रायंगल बना लिया, एक डायमंड टाइप का ट्रायंगल तो नहीं, डायमंड बोलते हैं। देन इसके बाद मैंने फिर यहाँ पे बीड्स डाले हुए हैं गोल्डन छोटे छोटे। इसके बाद भी मैंने इसको एक डायमंड शेप दे दिया है। तो इस तरह दोनों टैजल दोनों साइड मैंने लगाए हुए हैं। तो बाकी मैं इसका पूरा व्यू मैं आपको दिखाती हूँ।
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
अगर आप अगर शरारा पहनते हो, अगर आपको क्रॉप टॉप, लोग क्रॉप टॉप प्लाजो पहनते हैं, तो जिन लोगों को इस टाइप से ड्रेस करने का, ड्रेसिंग करने का मतलब अच्छा लगता है, अगर वो लोग इस टाइप से ड्रेसिंग करते हैं तो आप इस तरीके से भी बनवा के अपने शरारा पे या फिर लॉन्ग अम्ब्रेला प्लाजो पे भी इस तरीके की ड्रेस बनवा के पहन सकते हैं, जो कि बहुत ही यूनिक लगी। मैं आपको इसका ट्रायल ज़रूर दिखाऊंगी अभी फ़िलहाल। तो नेक्स्ट पे आते हैं सारी। तो ये है हमारा कॉटन का फैब्रिक, आप देख रहे हैं चुनरी का फैब्रिक है, कॉटन का डार्क ग्रीन कलर का है। ये मेहरून और इसमें येलो कलर के डॉट्स बने हुए हैं, कुछ तरीके से इसका है ये। और इसमें मैंने डिजाइनिंग की है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये इसका नेक है, मैं आपको दिखा देती हूँ। इसका भी इसकी ब्रिथ है वही तीन, तीन इंच होगा इसका डेप्थ और ये थ्री पॉइंट फाइव इंच इसका ये ब्रॉडनेस होगी। तो इस तरीके से फ्रंट का है कुछ इस तरीके से मैंने इसमें ये लेस लगाई हुई है, कॉटन वाली लेस होती है, तो मैंने इसको अंदर से हैम करके लगाया, ना ही आगे विजिबल है ना पीछे विजिबल है। तो इस तरीके से मैंने इसको ये नेक पे लगा दिया है। इसके बाद अब इस पर मैंने एक फिर से पैच लगाया हुआ है, जिससे कि थोड़ा सा हाईलाइट हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे मुझे अभी बटन लगाने में मल्टी कलर के इसमें बटन लगाने वाली हूँ। और साइड से गोटा पट्टी एक पट्टी दी हुई है, इधर भी दो पिंटक्स हैं, दो पिंटक्स इधर हैं। इसके बाद मैंने ये जो कट वर्क वाली जो कटी हुई आती, तिकोने वाली जो लेस आती, वो मैंने लगाई हुई है। कुछ इस तरीके से इसका ये फाइनल लुक है। एक मतलब एक सादे कपड़े को एक अच्छा आप लुक दे सकते हैं। एक मतलब बहुत ही अच्छा लुक हो जाता है, एक एक्सपेंसिव सूट बन जाता है कुछ इस तरीके से आप इसको बनवाते हैं। तो अभी थोड़ा सा अधूरा है कि मैंने इसमें भी बटन नहीं लगाए हुए हैं। तो इसमें मैंने येलो कलर की एक या तो लेग मैच करवा लेनी है जो भी, और या फिर आप इसका एक सरारा या प्लाजो जो भी आप कंफर्ट है वो बनवा सकते हैं। पीछे मैंने कुछ इस तरीके से भी इसको इसको भी मैंने अंदर कवर किया हुआ है और इसके एक जो पतली सी बॉन होती है, क्या बोलते हैं इसको, पट्टी के साथ मैंने इसको इस तरीके से फिनिशिंग दी है। तो पीछे का गला भी सेम ही है, चौड़ाई लंबाई इसकी। इसके बाद इसकी स्लीव्स की बारी आती है तो स्लीव मैंने कुछ अम्ब्रेला टाइप का दिया हुआ है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ से ऊपर से एज ए फिटिंग आई है, देन इसके बाद यहाँ पे ये बहुत ही लूज है, आप देख रहे हैं इस तरीके से लूज है। और यहाँ पे भी मैंने इस तरीके से ये कॉटन कॉटन वाली लेस इस पर स्टिच कर दी है, जिससे ये इसको मैच करती हुई। तो ये था मेरा जो हाथ पे मैंने इसमें काम किया है वो था। इसके बाद ये नॉर्मल एज ए सूट है, जैसे सूट होता है लॉन्ग वाला। और इसके बाद मैंने इसको नीचे कुछ इस तरीके से पट्टी की दो स्टेप डाली हुई है, दो बार लगाए, एक दो बार गोटा पट्टी, मैंने दो इंच का गैप करती हूँ। फिर मैंने इसमें ये कॉटन वाली लेस लगा दी, तो इसका जो लुक है बहुत ही सुंदर आया है। और ये था मेरा सेकंड सूट। मैं इसको
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
ये साड़ी का यूज़ है और इसको मैंने साड़ी से बनाया हुआ है। तो कुछ इस तरीके से इसको मैंने कि जो मेरा साड़ी का पल्ला था और जो कुछ इस तरीके से इसका पैटर्न साड़ी पूरी थी, उसमें ये पल्ले का जो वर्क था पूरा इसे हैवी वर्क था। मतलब एक इस तरीके से पास से दिखाती कुछ इस तरीके से ये जो धागे से वर्क होता है, एक नॉर्मल जो साड़ी आती है फाइव हंड्रेड के रेंज में, फोर हंड्रेड के रेंज में, जो उस साड़ी का है, ये सिफोन का कपड़ा था। जैसे कि आप देख रहे हैं। तो उसको मैंने कुछ इस तरीके से कि जो स्ट्रेट लाइन का मैंने सूट बना दिया, जैसे बनता है नॉर्मल जो लेंथ का सूट होता है। देन इसके बाद जो उसकी जो लेस थी उसको मैंने कुछ इस तरीके से यूज़ किया, उसका आधा हिस्सा यूज़ किया, उसमें एक और हिस्सा था वो चौड़ी लेस लगी हुई थी, जो आप समझ जो ऐसी यूजुअल साड़ियों में आती है, उसको मैंने रिमूव किया। देन इसके लिए पतला से गोल्डन लिया, क्योंकि अगर मैं वो लेस लगा रही थी तो वो एकदम अजीब साड़ी वाला लुक आ रहा था, तो मैंने उसको हटा के कुछ इस तरीके से इसको आ, मैंने इसको इस तरीके से लेस इसके नीचे घेरे पे लगा दी है और ये मैंने दोनों साइड लगाई है और दोनों साइड सेम ही ये बूटे आए हुए हैं, क्योंकि जो पल्ले का फैब्रिक था उससे पूरा इस तरीके से मैंने ये पूरा एकदम सूट निकाला है। देखिए आप जैसे देख रहे हैं।
और इसके बाद मैंने इसमें डिटेलिंग की हुई है गोटा पट्टी से, जिससे कि ये अलग एक थोड़ा सा यूनिक और मतलब लगे नहीं कि ये साड़ी का कुछ इस तरीके से दिखे तो और थोड़ा सा इससे इसका जो डिज़ाइन है वो इन्हेंस हो जाता है। तो इस तरीके से मैंने इसके चौक पे भी इस तरीके गोटा पट्टी लगाई है चारों तरफ़ से आगे पीछे, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इसका जो कुछ फाइनल लुक था कुछ इस तरीके से है। देन इसके बाद मैंने बचे हुए फैब्रिक से जो भी उस में से बचा था फैब्रिक, उससे मैंने ये स्लीव्स बना दी हैं, थ्री फोर स्लीव्स बनाई हैं। देन इस स्लीव्स में पूरे में ये डिज़ाइंस नहीं आ रही थी, कुछ प्लेन हो रही थी, कुछ क्योंकि इसमें जो ब्रॉडनेस थी वो कम हो गई थी, तो मैंने इस तरीके से यहाँ पे लेस को लगाया। देन इसके बाद मैंने ये अच्छे से इसमें एक फ्रिल दे दी है छोटी सी, जो कि मैं आपको दिखा देती हूँ, जो कि बहुत अच्छी लग रही है, बहुत सुंदर लग रही थी मुझे। इस तरीके इसमें फ्रिल दी है। देन इसके बाद मैंने यहाँ पे एक बोट नेक बनाया है, उसमें भी यहाँ पे गोटा पट्टी की डिटेलिंग की है और इसका बैक नेक है जो मैं आपकी आपको दिखा रही हूँ। बैक नेक कुछ इस तरीके से इसका है कि पीछे आगे से ये पीछे मतलब जो एक ये बोट नेक है। देन इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चौकोर टाइप का ऐसे लिया। देन इसके बाद मैंने इसको राउंड किया, देन स्ट्रेट किया, कुछ इस तरीके से आप पैटर्न समझ रहे हैं। ये मैंने इसमें पैटर्न किया है और कुछ इस तरीके से बैक नेक है। देन इसमें मैंने डोरी दी है और नीचे मैं यहाँ पे जिसकी जो लेस है उससे टैजल लगाने वाली हूँ। तो बैक पोर्शन में भी पूरी कढ़ाई है, आप देख सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं अगर आपके पूरे पल्ले में कढ़ाई है। आ, ये क्लाइंट के ऑलरेडी से ये स्टेन लगा हुआ था, आई थिंक ये जो कबर्ड में हम रख देते हैं तो वो जंग वाला स्टेन था, वो रह गया होगा। बट ओवरऑल इस सूट का जो लुक था बैक से कुछ इस तरीके से है, तो बनने के बाद बहुत ही सुंदर आया है। और इसके साथ मैंने इसका पैंट भी इसी से बनाया है, तो वो मैं आपको कि नॉर्मल जो पैंट्स होते हैं मैंने उस तरीके से पैंट्स बनाया हुआ है। थोड़ा सा यहाँ पे ब्रॉड रखा हुआ है क्योंकि ये जो कढ़ाई आ रही थी तो मैंने सोचा क्यों cutting करूँ, ये चली जाएगी कढ़ाई, तो मैंने पूरे कढ़ाई को लेते हुए थोड़ा सा इसको ब्रॉड रखा है। दरवाज़ा अपने हिसाब से रख सकते हैं, मोहरी जो आपको पहनना हो। तो इस तरीके से मैंने इसके पैरों पे भी डिटेलिंग की है कि मैंने ये लेस लिया हुआ था जो साड़ी में था, उसको कट करके इस तरीके से पतला करके लगाया। देन इसके बाद मैंने इसमें गोटा पट्टी अटैच कर दी जिससे कि वो बहुत सुंदर लगे। और ये जो हमारी पल्ले के बाद जो नीचे प्लेट्स पे आए थे बूटे, जो प्लेट्स पे हमेशा रहते हैं साड़ियों में, वो बूटे थे, उनको मैंने इस तरीके से ट्राउज़र में ले लिया है। तो आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से ट्राउज़र में आ गया है और ये ट्राउज़र बन के रेडी हो गया है। सिंपल ट्राउज़र जैसे होता है, बेल्ट वाला, ये बेल्ट है और हुक वाला है, पीछे इलास्टिक है। तो ये साड़ी से पूरा कस्टमाइज हुआ है जो कि देखने के बाद बहुत ही सुंदर बना है बनने के बाद। अब आ, तो ये था ये साड़ी रीयूज, कुछ इस तरीके से आप साड़ियों के साथ कुछ बना सकते हैं।
एंड अभी मैं आपको और भी बहुत सारी चीज़ दिखाने वाली हूँ, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और लाइक ज़रूर। मैंने ले लिया, उसके बाद मैंने इसमें गोटा पट्टी और जो लेस बची थी उसके साथ इसको इन्हेंस कर दिया और इसको थोड़ा मतलब अच्छा सा नया लुक दे दिया। तो ये ओवरऑल सूट इस तरीके से है। और अगर आपको पसंद आए है, पसंद पसंद तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Please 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 like share subscribe कर लीजिएगा और फैमिली एंड फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा। और फिर एक अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।